जी शेक, जब डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के बात पर पर जब नाक में, आंक में या कान में ड्रॉप्ज दालता है शेक, तो थोड़ी दर बाद उगले में उतरता है शेक, तो जब रोजा का वहलत होता है, तो जब हम इसे लेते हैं और वो गले से उतर जाए, तो फिर रोज़ा बरकरा रहेगा यह फिर तोट जाएगी जज़ा करें देखिए यूनुस भाई इस मसले का तालुक जो है मेडिकल साइंस से है और जहां तक मैंने पढ़ा है इन मसाइल को और उलमा ने भी सिसले में काफी तहकेक और रिसर्च किया है कि जो काम है काम का रास्ता गले में नहीं जाता है मुझे नहीं मालूम यह बात आप किस तरह से कह रहे हैं आप किसी भी डाक्टर से जो काम का इस्पेसलिष्ट हो आप उससे जाकर पूछिए कि क्या काम का की जो सुराख है उसका रास्ता गले को जाता है वो आपको बताएगा कि नहीं तहकीक यही है कि का काम का रास्ता गले तक नहीं जाता है ठीक है और रोजा तूटने के लिए किसी चीज का गले से उतरना जरूरी है उसके बगए रोजा नहीं तूटेगा ठीक है तो आप ये वसूल याद रखें कि गले से उतरना जरूरी है रोजा तूटने के लिए अगर अगर कोई डाक्ट दाक्तर तहकी करके आपको बता देता है कि हाँ कान का रास्ता गले को जाता है जब कि जो मुझे इल्म है कि दाक्तरों की तहकी कि ये है कि कान का रास्ता गले को नहीं जाता है लेकिन अगर ये थाबित हो जाए कि गले को जाता है तो रोजा तूट जाएगा वरना असल यही ह कि कान में ड्राप डालने से रोजा नहीं चूटता है बाकी एक चीज हो सकती है कि कान में डालने से आप इहसास करें इहसास करना अलग चीज है और उसके खतरात जाना अलग चीज है ऐसी ऐसी दवाएं हैं कि आप जो है अगर उनको पाउख नीचे पाउख के तालू में लग वो दवा नहीं पहुँचती है उसका आशर पहुँचता है तो उससे जो है बैरहाल कान में डॉर्प डालने से डाक्टरों की तहकिक के मताबिक चुकि वो जाता नहीं है गले में इसलिए रोज़ा नहीं चूटेगा जी जी कान का नाक का तो जाता है से सब्सक्राइब էैस को क्राहिए पढ़ारि अगर रोज़े के हालत में एएसा हो कि ISनक पूरा बंध हो और ड्रॉप लेना पड़े तो तोम रूज़ा तोड़ देना चाहीं या फिर डाल से प्रेशित सहे अगर गले में जाने की आ भी हो देखे यूनुस भाई ये डिपेंड करता है उस मरीज की हालत पर कि क्या अभी उसके लिए दवा लेना जरूरी है अगर दवा नहीं लेगा तो उसके लिए बाईसे मशक्कत है अगर हकीकत में वाईसे मशक्कत है तो खलास वो नाक में दवा डाल ले रोजा तोड़ दे अगर में रोजा रखेगा